Welcome friends, I am pushpendra Dhakad and welcome to Fly Academy. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे use of farther, further, farthest. Farther, further, farthest. जी हाँ, farther का अर्थ होता है तुलनात्मक रूप से अधिक दूर, मतलब थोड़ा दूर। जैसे अगर हम कोई दो चीज को कंपेयर करेंगे तो आपका farther का यूज होगा। आपको बता देता हूँ जो farther होता है फार का कंपेरेटिव डिग्री होती है, मतलब फार, farther, farthest. तो farther का यूज कहाँ करेंगे हम? कंपेरेटिव के लिए, कंपेयर करने के लिए करेंगे। farther आपका कंपेरेटिव डिग्री है, farthest आपका फार की सुपरलेटिव डिग्री है। सुपरलेटिव डिग्री मतलब सबसे दूर, इसका अर्थ क्या होगा? सबसे दूर। और further का अर्थ होता है एडिशनल, एडिशनल farther का प्रयोग, मतलब इसमें थोड़ी सी एडिशनल कोई अतिरिक्त चीज के लिए further का प्रयोग करते हैं। जैसे कोई एक्शन हो सकती है, कोई सूचना हो सकती है, और उसके लिए कोई उसमें नॉर्मल क्रिया के लिए किया जाता है। कोई सामान्य चीज जैसे कोई एक्शन हो जाए, कोई सूचना हो जाए, या कोई further के लिए कोई दूरी यूज करते हैं, कितना टाइम इसमें लग सकता है, उतना टाइम इसमें लग सकता है, उसके लिए further का यूज करते हैं। जैसे सेंटेंस ले लेते हैं, Mumbai is farther from Alwar than from Jaipur. Mumbai आपका जो है farther किससे, मतलब उसके कंपेयर, अलवर के कंपैरिजन में जयपुर से दूर है। या फिर जैसे मान लो कि Bhopal is farther from the Sehore, Bhopal जो है आपका Bhopal is farther from Sehore than from the Raisen. Bhopal is the farther from Sehore than from the Raipur. जो भोपाल से जो आपका सीहोर जो रायसेन है वो आपका रायसेन सीहोर जो है वो रायसेन से क्या थोड़ा दूर है, उसके कंपैरिजन में क्या है, दूर है। जैसे मान लो this place is farther from the that place, ये प्लेस उस प्लेस से थोड़ा सा दूर है, थोड़ा दूर है। अब इसके बाद आ जाएगा no further action is required. यहाँ पे further, अभी हम पढ़ रहे थे farther, अब आपका जो further के लिए जैसे no further action is required, या कोई एक्शन के लिए, किसी सूचना के लिए हम किसका यूज करते हैं, further का। Please don't make further delay, आप इस तरह के आप जो डिले करते हैं वो ना करें। Please don't make further delay, please don't make further delay. मतलब सिंपल सी बात समझ में आ रहा है, जहाँ पे हम कंपेयर कर रहे हैं ना वहां पे हम farther का यूज कर रहे हैं, और further का यूज जहाँ पे कंपेयर नहीं करना है वहां पे हम किसका यूज कर रहे हैं, further. अब जैसे farthest का क्या हो जाएगा, जिसमें सबसे दूर, जैसे it is the farthest place from the railway station, मतलब ये सबसे दूर वाला प्लेस है उस रेलवे स्टेशन से। जैसे मैं कह सकता हूँ this is the farthest place from my home, मेरे घर से सबसे दूर वाला प्लेस यही है भैया। जैसे it is the farthest place from my home, मतलब मेरे घर से सबसे ज्यादा दूर वाला सिस्टम यही है। तो farthest में जहां सबसे ज्यादा दूर की बात हो तो farthest, further में जहां दो चीजों में कंपेयर कर रहे हैं दूर के लिए तो further. और further का यूज कहां करते हैं, जहां पे कोई एक्शन की बात हो रही, कोई सूचना की बात हो रही, और जहां पे कंपेयर नहीं हो रहा, तो इसमें हम किसका यूज करते हैं, आपका further का यूज करते हैं। होप you guys आपको ये वीडियो, आपको ये farther, further और farthest में डिफरेंस समझ में आया होगा। सो प्लीज कमेंट करें, लाइक करें एंड शेयर करें, और हाँ, don't forget to subscribe and thanks for watching.